मॉर्निंग स्टूडेंट, आज की क्लास में हम अध्ययन करेंगे सामाजिक ज्ञान का जो हमारा चैप्टर टू था, भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक, ठीक है, उसका आज हम पार्ट टू अध्ययन करेंगे और पार्ट टू में हम कुछ बचे हुए जो हमारे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न थे वो पढ़ेंगे और इसी में लघु उत्तरीय प्रश्न और अति लघु उत्तरीय बहुविकल्पी का अध्ययन करेंगे। तो चलते हैं अपनी क्लास पर और अध्ययन करते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक के बारे में। हमारा क्वेश्चन था अगला जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न था वो था, यहाँ पे पूछा गया है कि आर्थिक, ठीक है, बड़ा मत लगा लीजिएगा यहाँ पे, इधर आर्थिक गतिविधियां रोजगार की परिस्थितियों के आधार पर कैसे वर्गीकृत की जाती हैं। तो देखिए, अगर हम बात करें आर्थिक गतिविधियों की और रोजगार की परिस्थितियों के आधार पर उन्हें बांटने की बात करें तो रोजगार की परिस्थितियों के आधार पर आर्थिक गतिविधियों को हम निम्न दो वर्गों में बांट सकते हैं। पहला वर्ग होगा हमारा संगठित क्षेत्र की गतिविधियां, दूसरा होगा असंगठित क्षेत्र की गतिविधियां। अगर हम संगठित क्षेत्र की गतिविधियों की बात कर देते हैं तो संगठित क्षेत्र की गतिविधियों के अंतर्गत इसमें वे क्षेत्र आते हैं जहां रोजगार की अवधि नियमित होती है। रोजगार की जो अवधि होती है वो क्या होती है, नियमित होती है। इस क्षेत्र में सरकार द्वारा पंजीकरण किया जाता है। इस क्षेत्र में नियमों विनियमों का पालन करना पड़ता है। न्यूनतम मजदूरी अधिनियम व कारखाना अधिनियम आदि नियमों का उल्लेख इस क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो संगठित जो क्षेत्र होगी उसकी गतिविधियों में अगर बात करें तो ये वे क्षेत्र आते हैं जहाँ रोजगार की जो अवधि होती है वो कैसी है, नियमित होती है। मतलब वहाँ पे जो काम होता है वो नियमित रूप से हमें करना पड़ता है, हमें डेली जाना पड़ता है और डेली काम करना होता है। और इस क्षेत्र में सरकार उनका पंजीकरण करती है, मतलब सरकार के अधीन होते हैं वो लोग जो संगठित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। इस क्षेत्र में नियमों का पालन करना पड़ता है और न्यूनतम मजदूरी अधिनियम व कारखाना अधिनियम आदि नियमों का उल्लेख भी इस क्षेत्र के अंतर्गत किया जाता है। तो इसलिए ये क्षेत्र जो है वो संगठित क्षेत्रों के अंतर्गत आता है। जैसे सरकारी लोग जितने भी होंगे वो तो सारे संगठित क्षेत्र के अंतर्गत आएंगे ही, ठीक है। आगे हम अगर बात करें असंगठित क्षेत्र की गतिविधियों के बारे में तो देखिए यह क्षेत्र छोटी छोटी बिखरी जो इकाइयां हों उनसे बना है, ठीक है। जो छोटी छोटी इकाइयां सभी जगह बिखरी हुई हैं उन्हीं से ये बना हुआ है। इसमें सरकारी कानूनों को ताक कर रख कर काम किया जाता है। इस क्षेत्र में नियम व विनियम तो होते हैं परंतु उनकी अनुपालना नहीं की जाती। इस क्षेत्र में श्रमिक का वेतन भी बहुत कम होता है, ठीक है। जो श्रमिक का वेतन होता है असंगठित क्षेत्रों में वो बहुत कम होता है। इस क्षेत्र में सुविधाएं तो ना के बराबर होती हैं, इसलिए इसे असंगठित क्षेत्र कहा जाता है। जैसे असंगठित क्षेत्र की अगर बात करें तो लोग जैसे अपना काम करते हैं, जैसे मजदूर लोग काम करते हैं और जो मतलब सरकारी ना होके, सरकार के अधीन ना होके जो अब प्राइवेट काम करेंगे, ठीक है, तो वो सभी लोग असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत आएंगे, ठीक है। चलिए, तो ये था हमारा संगठित और असंगठित के बारे में। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करें तो अगला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है, असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों को निम्नलिखित मुद्दों पर संरक्षण की आवश्यकता है। दो जो मतलब असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत आएंगे, जैसे मजदूरी, सुरक्षा और स्वास्थ्य। उदाहरण सहित हम इनकी इनकी व्याख्या करनी है, किस तरह से हम इनको संरक्षण हमको करना चाहिए इनका और किस तरह से इनको संरक्षण की आवश्यकता है, उसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए, अगर बात करें इनके बारे में किस तरह से इनको संरक्षण की आवश्यकता है, तो देखिए अगर निम्नलिखित उदाहरणों से हम स्पष्ट करेंगे कि असंगठित क्षेत्र के मजदूरों को मजदूरी, सुरक्षा और स्वास्थ्य जैसे मुद्दों पर संरक्षण की आवश्यकता है। पहले मजदूरी की अगर बात करें तो देखिए मजदूरी के बारे में बात करें तो असंगठित क्षेत्र के जो श्रमिक होते हैं वो प्रायः 10 से 12 घंटे तक बिना किसी ओवर टाइम के उनको काम करना पड़ता है। ऐसे मजदूरों को मजदूरी के अलावा दूसरी सुविधाएं भी नहीं मिल दी जाती हैं। इस क्षेत्र में श्रमिकों के लिए प्रायः रोजगार सुरक्षा का अभाव पाया जाता है। इस क्षेत्र में रोजगार की प्रकृति प्रायः अनियमित होती है। ऐसे मजदूर पहले ही कर्ज के बोझ तले दबे होते हैं, इसी कारण से कम मजदूरी पर दर पर ही कार्य करने के लिए तैयार हो जाते हैं, ठीक है। ये पहले से ही इतने कर्ज के बोझ में दबे होते हैं कि ये कम मजदूरी पर ही काम करना क्या कर देते हैं, प्रारंभ कर देते हैं, मजदूरी पर ही काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो इस तरह से इनकी आ, कुछ हमें सुरक्षा के बारे में सोचना चाहिए और संरक्षण भी इन्हें प्रदान करना चाहिए ताकि इनका जो जीवन हो वो अच्छे से हो चले और इन्हें इस तरह से कर्ज के बोझ तले ये दब ना पाए, ठीक है। चलिए आगे हम बात करेंगे दूसरी सुरक्षा की बात करें। अगर उनके अगर हम मजदूरों की सुरक्षा के बारे में बात करें तो देखिए असंगठित क्षेत्र के जो मजदूर होते हैं वो जोखिम भरे भी कार्य करते हैं, जैसे ईंट उद्योग, कोयले की खान में काम करने वाले मजदूरों को सुरक्षा का हमेशा खतरा बना रहता है। इसलिए हमें इनकी सुरक्षा के लिए कुछ बीमा करवाना चाहिए और कुछ इनकी सुरक्षा का भी ध्यान देना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे हम तीसरी अगर पॉइंट की बात करें तो तीसरा पॉइंट संबंधित है स्वास्थ्य से। अगर हम इनके स्वास्थ्य की बात करें तो जोखिम भरे कार्य में लिप्त होने के कारण जो श्रमिकों का स्वास्थ्य होता है वो खराब रहता है। इसका मुख्य कारण एक तो अच्छे खान पान की कमी है और दूसरे उद्योगों में जहरीली गैस व धुएं का प्रभाव है। इस संदर्भ में हमारी सरकार को प्रभावी कदम उठाने की आवश्यकता है। मतलब हमारी जो सरकार है वो इन श्रमिकों के बारे में कुछ सोचे, इनके बारे में सोचे, जिससे ये जोखिम भरा काम करते हैं तो इनको कुछ मतलब सुविधाएं प्रदान हो, जैसे स्वास्थ्य सुविधा भी प्रदान हो इन्हें, और इन्हें अच्छा पैसा भी मिले और ये लोग आराम से अपना जीवन व्यतीत करें और इनके लिए बीमा जो है, जीवन बीमा पॉलिसी, वो भी होनी चाहिए। ये सब सरकार की तरफ से इनमें ध्यान देना चाहिए। तो ये प्रभावी जो कदम है वो सरकार को उठाने चाहिए। अगले हम लघु उत्तरीय प्रश्नों पर आ जाएंगे। पहला हमारा लघु उत्तरीय प्रश्न है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। पहला प्रश्न हमारा है, सार्वजनिक व निजी क्षेत्रों में अंतर स्पष्ट कीजिए। क्या अंतर होता है सार्वजनिक और निजी क्षेत्र में? तो देखिए, सार्वजनिक अगर क्षेत्र की बात करें तो सार्वजनिक क्षेत्र में पहला हम अंतर पढ़ेंगे तो परिसंपत्तियों पर सरकार का नियंत्रण होता है। ठीक है, दूसरे की जो संपत्तियां होती हैं उनमें सरकार का मतलब नियंत्रण होता है। सभी सेवाएं जो सरकार द्वारा उपलब्ध करवाई जाती हैं सार्वजनिक क्षेत्रों के लोगों को, इसका उद्देश्य अधिकतम सामाजिक कल्याण करना होता है। जो सार्वजनिक क्षेत्र के लोग होते हैं वो अधिकतम सामाजिक कल्याण करना चाहते हैं। इन्हें रोजगार की सुरक्षा भी दी जाती है। ठीक है, और इन्हें सवैतनिक जो होती है वो छुट्टी और अन्य सेवाएं भी दी जाती हैं। तो सार्वजनिक लोग जो होते हैं, जो लोग सभी लोगों के लिए काम करते हैं, उन्हें सवैतनिक छुट्टी व अन्य सेवाएं भी दी जाती हैं। मतलब जो सरकारी लोग होते हैं, जैसे सरकारी अस्पताल के लोग, सरकारी स्कूल के लोग, इस तरह से। चलिए आगे बात कर लेते हैं निजी क्षेत्रों को की। तो देखिए, निजी क्षेत्रों की जैसे प्राइवेट वाले लोग, तो जो प्राइवेट काम करेंगे उन्हें निजी क्षेत्र के अंतर्गत उन्हें रखा जाता है। तो ये परिसंपत्तियों पर निजी इनका स्वामित्व होता है, इनका अपना ही स्वामित्व होता है अपनी संपत्ति पर, और सारी चीजें एक व्यक्ति या कंपनी द्वारा उपलब्ध करवाई जाती है। अधिकतम लाभ कमाना इनका उद्देश्य होता है और रोजगार व श्रमिक यहाँ पे क्या होते हैं, असुरक्षित होते हैं निजी क्षेत्रों में। और सवैतनिक छुट्टी व अन्य सेवाएं समानता इसमें नहीं दी जाती हैं। जैसे प्राइवेट में बात करें तो सवैतनिक छुट्टी और अन्य सेवाएं वहाँ पर नहीं उपलब्ध करवाई जाती हैं। ठीक है, तो ये जो अंतर है, ये हमारा जो अंतर है सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र को में। चलिए दूसरे क्वेश्चन की बात क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पे। तो दूसरे क्वेश्चन में बोला गया है कि राष्ट्रीय रोजगार अधिनियम के तीन प्रावधान बताइए। तो देखिए, राष्ट्रीय रोजगार के बारे में बात करें तो पहला जो प्रावधान होगा वो होगा राष्ट्रीय गारंटी योजना के अंतर्गत 100 दिनों के रोजगार की गारंटी दी गई है। ठीक है, 100 दिनों के रोजगार को जो उपलब्ध करवाने की वो गारंटी दी गई है। दूसरी चीज, रोजगार न मिलने या कम मिलने पर बेरोजगारी उन्हें भत्ता भी प्रदान किया जाएगा। अगर आपको रोजगार नहीं मिल रहा है या कम मिलता है, ठीक है, राष्ट्रीय रोजगार गारंटी अधिनियम के अंतर्गत, तो उसमें बेरोजगारी भत्ता भी दिया जाता है। तीसरी चीज, अपने गांव या आसपास के क्षेत्र में ही कार्य स्थल होना चाहिए। इनका जो कार्य स्थान होना चाहिए वो अपने गांव या आसपास के जो क्षेत्र हैं वहीं पर होना चाहिए।
अगले अगर क्वेश्चन की बात करें तो इसमें पूछा गया है कि प्राथमिक क्षेत्र से आप क्या समझते हैं, इन क्षेत्रों के किन्हीं चार गतिविधियों को सूचीबद्ध कीजिए। तो देखिए प्राथमिक संसाधनों के प्रत्यक्ष उपयोग पर आधारित अनेक गतिविधियों को प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है। इसमें प्राकृतिक वस्तु का उत्पादन होता है और कृषि, डेयरी, मत्स्य, वानिकी आदि का भी इसमें प्रयोग किया जाता है। आगे हम बात कर लेते हैं अगले पॉइंट की, मतलब अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है कि उदाहरणों की मदद से स्वामित्व के आधार पर क्षेत्रों के मध्य अंतर स्पष्ट कीजिए। तो देखिए बात करेंगे अगर सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत, तो सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत रेलवे, ओएनजीसी आता है, ठीक है। अगर निजी क्षेत्र के अंतर्गत बात करें तो रिलायंस, विप्रो और इंफोसिस जो कंपनियां होती हैं ये निजी क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं। मतलब जो सरकार की चीज़ें होंगी वो सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत और जो प्राइवेट होंगी उन्हें निजी क्षेत्र के अंतर्गत रखा जाता है। तो ये मुख्य अंतर होता है। एक अंक वाले प्रश्नों को देख लेते हैं। तो देखिए पहला ही क्वेश्चन है, सेवा क्षेत्र में शामिल गतिविधियों के दो उदाहरण दीजिए। तो परिवहन, संचार व बैंकिंग, ये सेवा क्षेत्र में शामिल दो गतिविधियां के उदाहरण हैं। दूसरा क्वेश्चन कि अर्थव्यवस्था में प्रत्येक क्षेत्र के अंतिम उत्पाद की ही गणना क्यों की जाती है? तो देखिए दोहरी गणना की समस्या से बचने के लिए ही अर्थव्यवस्था में प्रत्येक क्षेत्र के अंतिम उत्पाद की ही गणना की जाती है। अगले क्वेश्चन की बात करें, सार्वजनिक व निजी क्षेत्रों को किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? तो उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर ही सार्वजनिक व निजी क्षेत्रों को वर्गीकृत किया जाता है। अगला क्वेश्चन, रोजगार सृजन में किस क्षेत्र का भारत में प्रथम स्थान है? तो देखिए अगर रोजगार सृजन की बात करें तो प्राथमिक क्षेत्र का क्षेत्र में जो भारत में प्रथम स्थान है प्राथमिक क्षेत्र का, ठीक है। बात करें अगला क्वेश्चन जो हमारा है उसमें पूछा गया है कि रोजगार गारंटी अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? तो रोजगार गारंटी अधिनियम वर्ष 2005 में लागू किया गया था। अगला क्वेश्चन हमारा कि आर्थिक गतिविधियां जो तृतीय क्षेत्र में नहीं आती है, एक उदाहरण दीजिए। तो तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत जो मधुमक्खी पालन है, वैसे तो ये आएगा इस तरह से प्राथमिक के अंतर्गत, मतलब ये जो मधुमक्खी पालन है वैसे तो तृतीयक के अंतर्गत आना चाहिए क्योंकि ये सभी के लिए लाभदायक भी होता है, काम करता है उनके विकास में, क्योंकि इससे हमें शहद मिलता है, लेकिन ये तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है। आगे हम बात करेंगे सार्वजनिक क्षेत्र में सरकार का मुख्य उद्देश्य क्या होता है। तो सार्वजनिक क्षेत्र के अंतर्गत जो सरकार का मुख्य उद्देश्य होता है वो होता है सामाजिक कल्याण करना और सुरक्षा प्रदान करना। ये सार्वजनिक क्षेत्र में सरकार का मुख्य उद्देश्य होता है। अगले क्वेश्चन की यहीं पे बात करें।
अगला क्वेश्चन पूछा गया, टिस्की जैसी जो कंपनियाँ हैं उनमें कौन सा एक्ट लागू नहीं होगा? तो राष्ट्रीय रोजगार गारंटी अधिनियम टिस्की जैसी कंपनियों में नहीं लागू होगा। वहीं पे प्रच्छन्न बेरोजगारी जो होगी वो किस अन्य नाम से भी जानी जाती है? तो इसे अन्य नाम से जाना जाता है अल्प बेरोजगारी या छिपी बेरोजगारी। अल्प बेरोजगारी भी इसी को कहते हैं, प्रच्छन्न बेरोजगारी को, और छिपी हुई बेरोजगारी भी प्रच्छन्न बेरोजगारी को कहते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, भारत में सेवा क्षेत्र की क्या विशेषता है? तो अगर सेवा क्षेत्र की बात करें तो इसमें सबसे जो महत्वपूर्ण आवश्यकता है वो है सकल घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक हिस्सेदारी। इसकी मुख्य विशेषता है किसकी? सेवा क्षेत्र की। आगे हम कुछ बहुविकल्पी प्रश्नों का अध्ययन कर लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है जो हम पढ़ चुके हैं अगले उत्तरी में, वही क्वेश्चन इसमें दिए हुए हैं। सेवा क्षेत्र में जो गतिविधियां शामिल होती हैं वे क्या हैं? तो वे हैं परिवहन, संचार व बैंकिंग। ठीक है, दूसरे क्वेश्चन पे चलेंगे। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, संगठित क्षेत्र का सही उत्तर चयन कीजिए। तो सही उत्तर होगा इसके अंतर्गत वे उद्यम आते हैं जहां रोजगार की शर्तें नियमित होती हैं। ठीक है, तो राइट नंबर वन है, क्वेश्चन नंबर जो वन है वो हमारा राइट होगा। ठीक है, आगे हम क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करें। क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछा गया है, निम्न में से किस आधार पर सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों को वर्गीकृत किया गया है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे थर्ड होगा, उद्यमों के स्वामित्व पर। ठीक है, आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्थ की। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में पूछा गया है, निम्न में से किस वर्ष राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगारी गारंटी अधिनियम लागू हुआ था? तो 2005 में, राइट ऑप्शन होगा। ठीक है, आगे हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव में पूछा गया है, निम्न में से कौन सी क्रियाकलाप द्वितीयक क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है? तो प्राकृतिक उत्पादों को विनिर्माण द्वारा बदला जाता है, ये द्वितीयक क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें तो सार्वजनिक उद्यम का स्वामित्व निम्नलिखित में से किसके पास होता है? तो ये जो सार्वजनिक उद्यम का स्वामित्व होता है ये सरकार के पास में होता है। आगे हम क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो अल्प बेरोजगारी का अर्थ ऐसी स्थिति है जहाँ लोग रोजगार में हैं परंतु उत्पादन वहाँ पर शून्य होता है, जिसे क्या बोलते हैं, छिपी बेरोजगारी भी कहते हैं या अल्प बेरोजगारी भी कहते हैं। आगे हम क्वेश्चन नंबर एट की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक गतिविधियां तृतीयक क्षेत्र में नहीं आती हैं? तो तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत मधुमक्खी जो पालन है ये तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है। आगे हम बात करें सार्वजनिक क्षेत्र का क्या उद्देश्य है, तो सार्वजनिक क्षेत्र का उद्देश्य होता है सामाजिक कल्याण और सुरक्षा। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे सही होगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें तो टिस्को जैसी कंपनी में निम्नलिखित में से कौन सा एक्ट लागू नहीं होगा? तो टिस्को जैसी कंपनी में राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार जो गारंटी अधिनियम एक्ट है ये लागू नहीं होगा, क्योंकि टिस्को तो एक कंपनी है। देखिए अगला क्वेश्चन है, कृषिगत क्षेत्र के श्रमिक होते हैं कैसे? तो ये अल्प बेरोजगार होते हैं, छिपे बेरोजगार। ठीक है, आगे हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर बारह की, निम्नलिखित में से किसे प्रच्छन्न बेरोजगारी के नाम से जाना जाता है? तो अल्प बेरोजगारी को ही प्रच्छन्न या छिपी बेरोजगारी के नाम से जाना जाता है। नंबर थर्टीन हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्रक 1973 में सबसे बड़ा उत्पादक क्षेत्र था? प्राथमिक क्षेत्रक या द्वितीयक क्षेत्रक या तृतीयक क्षेत्रक? तो यहाँ पे प्राथमिक क्षेत्रक जो होगा वो 1973 में सबसे बड़ा उत्पादक था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे फर्स्ट हमारा सही होगा। अगले क्वेश्चन नंबर हम यहाँ पे बात करते हैं फोर्टीन की, फिफ्टीन की। फोर्टीन हमारा है यहाँ पे सवेतन छुट्टी का प्रावधान किस क्षेत्र में होता है? तो सवेतन छुट्टी का प्रावधान जो होता है वो संगठित क्षेत्र में होता है। राइट ऑप्शन यहाँ पे हमारा दो होगा। आगे हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। तो निम्नलिखित में से कौन सा व्यवसाय तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत जो आएगा वो आ जाएगा संचार। तो संचार हमारा तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा हमारा थर्ड। तो चलिए बस यहीं से हमारी जो आज की क्लास होगी वो फिनिश होगी और चैप्टर टू हमारा फिनिश होता है। चैप्टर थर्ड जो हमारा था उसका हम अध्ययन करेंगे कल की क्लास में, ठीक है। तो चैप्टर टू हमारा आज फिनिश होता है, चैप्टर थर्ड का अध्ययन करेंगे हम कल की क्लास में।